Hello friends, welcome back to Edu Hub online classes. मैं ज्योति आपका Edu Hub Online Classes में स्वागत करती हूँ। दोस्तों, कल हम राजस्थान सहकारी विभाग भर्ती के सहकारिता संबंधी जो क्वेश्चन थे, उससे रिलेटिव क्वेश्चन थे, उनको किया था। उन 50 क्वेश्चन मैंने करवाया था कल आपको, और कल ही आपका एग्जाम है दोस्तों। आज फिर मैं रिवाइज में आपको 50 क्वेश्चन लेकर आई हूँ। आज फिर मैं आपको 50 क्वेश्चन कंप्लीट रिवाइज के साथ करवाऊंगी दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। और आज ज़्यादा कुछ ना बोलते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तों। और आप, आपसे रिक्वेस्ट है, आप पेशेंस बनाकर वीडियो को पूरा अंत तक देखेंगे तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल रहेगा दोस्तों। कल के एग्जाम के लिए मेरी तरफ से सभी को बेस्ट ऑफ लक दोस्तों। चलो क्लास को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, सोसाइटी के आय व्यय की जांच किस तारीख को की जाती है? सोसाइटी के आय व्यय की जांच किस तारीख को की जाती है? तो दोस्तों 30 सितंबर को की जाती है। कब की जाती है? 30 सितंबर को। सोसाइटी के आय व्यय की जांच किस तारीख को की जाती है? 30 सितंबर को। याद हो गया दोस्तों, सोसाइटी के आय व्यय की जांच किस तारीख को की जाती है? 30 सितंबर को। क्वेश्चन नंबर 2 देखो दोस्तों, सोसाइटी की समिति का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? सोसाइटी की समिति का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? तो दोस्तों इसका आंसर है 5 वर्ष। कितना होता है? 5 वर्ष। सोसाइटी की समिति का कार्यकाल कितने वर्ष होता है? 5 वर्ष। आगे देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 3, सोसाइटी की लेखाओं की परीक्षा कराने का उल्लेख किस धारा में है? सोसाइटी की लेखाओं की परीक्षा कराने का उल्लेख किस धारा में है? तो धारा 54 में है दोस्तों। कौन सी धारा में है? धारा 54 में। सोसाइटी की लेखाओं की परीक्षा कराने का उल्लेख किस धारा में है? धारा 54 में। क्वेश्चन नंबर 4 देखो दोस्तों, सहकारी क्रय विक्रय समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? सहकारी क्रय विक्रय समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? तो दोस्तों 3 प्रकार के सदस्य होते हैं। इसमें कितने प्रकार के होते हैं? 3 प्रकार के। सहकारी क्रय विक्रय समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? 3 प्रकार के। ठीक है दोस्तों, आगे देखो क्वेश्चन नंबर 5, सोसाइटी की प्रबंध समिति की सदस्य बनने के लिए योग्यता है। सोसाइटी की प्रबंध समिति की सदस्य बनने के लिए योग्यता है 18 न्यूनतम। कितनी है दोस्तों? 18 न्यूनतम। सोसाइटी के प्रबंध समिति के सदस्य बनने के लिए जो आयु की योग्यता कितनी होनी चाहिए? 18 न्यूनतम होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, आगे देखो, सहकारी बैंक का गठन करने के लिए न्यूनतम कितने सदस्य होने चाहिए? सहकारी बैंक का गठन करने के लिए न्यूनतम कितने सदस्य होने चाहिए? तो कितने सदस्य होने चाहिए दोस्तों? सोलह। कितने होने चाहिए? सोलह। सहकारी बैंक का गठन करने के लिए न्यूनतम कितने सदस्य होने चाहिए? सोलह। आगे देखो क्वेश्चन नंबर सात, राजस्थान सहकारिता विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, आपको कल एग्जाम में इस तरीके के ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। राजस्थान सहकारिता विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों जयपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है ये? जयपुर में। राजस्थान सहकारिता विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जयपुर में। सहकारी सोसाइटी अपने शुद्ध लाभों का कितना प्रतिशत सहकारी शिक्षा निधि में जमा करती है? क्या है क्वेश्चन देखो दोस्तों, सहकारी सोसाइटी अपने शुद्ध लाभों का कितना प्रतिशत सहकारी शिक्षा निधि में जमा करती है? तो कितना करती है दोस्तों? एक प्रतिशत। कितना करती है? एक प्रतिशत। ठीक है दोस्तों, सहकारी सोसाइटी अपने शुद्ध लाभों का कितना प्रतिशत सहकारी शिक्षा निधि में जमा करती है? एक प्रतिशत। आगे देखो क्वेश्चन नंबर नौ, जब सोसाइटी सदस्य के निर्वाचन में विवाद हो तो निर्वाचन का परिणाम कितने महीने में घोषित कर दिया जाता है? जब सोसाइटी सदस्य के निर्वाचन में विवाद हो तो निर्वाचन का परिणाम कितने महीने में घोषित कर दिया जाता है? एक महीने में। कितने महीने में दोस्तों? एक महीने में। जब सोसाइटी सदस्य के निर्वाचन में विवाद हो तो निर्वाचन का परिणाम कितने महीने में घोषित कर दिया जाता है? एक महीने में। अब देखो क्वेश्चन नंबर दस, सहकारी सोसाइटी का नाम परिवर्तन करने के लिए किसके पास आवेदन करना होता है? सहकारी सोसाइटी का नाम परिवर्तन करने के लिए किसके पास आवेदन करना होता है? रजिस्ट्रार के पास। किसके पास करना होता है दोस्तों? रजिस्ट्रार के पास। उम्मीद है आपको क्वेश्चन करने में अच्छे लग रहे होंगे और वीडियो आपको अच्छा लग रहा होगा। तो दोस्तों आप पूरे वीडियो को अंत तक देखें, हम 10-10 क्वेश्चन पढ़ेंगे और 10-10 क्वेश्चन को रिवाइज करते हुए चलेंगे ताकि हमें याद हो जाए, क्योंकि कल ही हमारा एग्जाम है दोस्तों। सोसाइटी के आय व्यय की जांच किस तारीख को की जाती है? तो 30 सितंबर को की जाती है दोस्तों। सोसाइटी के आय व्यय की जांच किस तारीख को की जाती है? 30 सितंबर को। सोसाइटी की समिति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है दोस्तों? पांच वर्ष का। सोसाइटी की समिति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पांच वर्ष का। क्वेश्चन नंबर तीन देखो, सोसाइटी की लेखाओं की परीक्षा कराने का उल्लेख किस धारा में है? धारा चौपन में। सोसाइटी की लेखाओं की परीक्षा कराने का उल्लेख किस धारा में है दोस्तों? धारा चौपन में। ठीक है, फिर देखो क्वेश्चन नंबर चार, सहकारी क्रय विक्रय समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? सहकारी क्रय विक्रय समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? तो दोस्तों तीन प्रकार के सदस्य होते हैं। सहकारी क्रय विक्रय समिति में कितने प्रकार के सदस्य होते हैं? तीन प्रकार के सदस्य होते हैं। क्वेश्चन नंबर पांच देखो, सोसाइटी की प्रबंध समिति के सदस्य बनने के लिए योग्यता है। बनने के लिए क्या योग्यता होनी चाहिए? अठारह न्यूनतम होनी चाहिए दोस्तों, ठीक है, आयु है दोस्तों ये। फिर है देखो क्वेश्चन नंबर छह, सहकारी बैंक का गठन करने के लिए न्यूनतम कितने सदस्य होने चाहिए? सहकारी बैंक का गठन करने के लिए न्यूनतम कितने सदस्य होने चाहिए? सोलह। कितने होने चाहिए दोस्तों? सोलह। आगे देखो क्वेश्चन नंबर सात, राजस्थान सहकारिता विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो राजस्थान सहकारिता विभाग का मुख्यालय दोस्तों जयपुर में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? जयपुर में। राजस्थान सहकारिता विभाग का मुख्यालय कहाँ स्थित है? जयपुर में। आगे देखो क्वेश्चन नंबर आठ, सहकारी सोसाइटी अपने शुद्ध लाभों का कितना प्रतिशत सहकारी शिक्षा निधि में जमा करती है? तो कितना प्रतिशत जमा करती है दोस्तों? एक प्रतिशत। कितना प्रतिशत? एक प्रतिशत। सहकारी सोसाइटी अपने शुद्ध लाभों का कितना प्रतिशत सहकारी शिक्षा निधि में जमा करती है? एक प्रतिशत। ठीक है, आगे देखो क्वेश्चन नंबर नौ, जब सोसाइटी सदस्य के निर्वाचन में विवाद हो तो निर्वाचन का परिणाम कितने महीने में घोषित कर दिया जाता है? एक महीने में। कितने महीने में घोषित किया जाता है दोस्तों? एक महीने में। जब सोसाइटी सदस्य के निर्वाचन में विवाद हो तो निर्वाचन का परिणाम कितने महीने में घोषित कर दिया जाता है? एक महीने में। ठीक है दोस्तों, अब आगे देखो क्वेश्चन नंबर दस, सहकारी सोसाइटी का नाम परिवर्तन करने के लिए किसके पास आवेदन करना होता है? सहकारी सोसाइटी का नाम परिवर्तन करने के लिए किसके पास आवेदन करना होता है दोस्तों? रजिस्ट्रार के पास। किसके पास करना होता है? रजिस्ट्रार के पास। क्लियर है दोस्तों? तो आगे चलते हैं, हमने क्वेश्चन दस रिवाइज भी कर लिया। अब हम क्वेश्चन नंबर ग्यारह पढ़ते हैं दोस्तों। सहकारी सोसाइटी का शीर्ष मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है दोस्तों। सहकारी सोसाइटी का शीर्ष मुख्यालय कहाँ स्थित है? कहाँ स्थित है दोस्तों? जयपुर में। कहाँ स्थित है? जयपुर में। सहकारी सोसाइटी का शीर्ष मुख्यालय कहाँ स्थित है? जयपुर में। क्वेश्चन नंबर बारह देखो दोस्तों, राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य कितने मत दे सकता है? राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य कितने मत दे सकता है? एक। कितने मत दे सकता है दोस्तों? एक। राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य कितने मत दे सकता है? एक। आगे देखो क्वेश्चन नंबर तेरह, महिला सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता है। महिला सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता क्या होनी चाहिए है दोस्तों? पांचवी पास। न्यूनतम योग्यता क्या है? पांचवी पास। पांचवी पास होना आवश्यक है महिला सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए। ठीक है दोस्तों, आगे देखो प्रश्न नंबर चौदह, सोसाइटी का लेखाओं का वार्षिक वितरण कितने दिन भीतर रजिस्ट्रार को देना होगा? तो कितने दिन के भीतर रजिस्ट्रार को देना होगा दोस्तों? 45 दिन के भीतर। सोसाइटी का लेखाओं का वार्षिक वितरण कर कितने दिन भीतर रजिस्ट्रार को देना होगा? 45 दिन के भीतर। ठीक है दोस्तों, आगे देखो क्वेश्चन नंबर 15, किस संविधान संशोधन के तहत महिला सरकारी समिति के उपनियमों में संशोधन हुआ? किस संविधान संशोधन के तहत महिला सहकारी समिति के उपनियमों में संशोधन हुआ? तो सितानवे सितानवा संविधान संशोधन के अनुसार हुआ। 97 जो संविधान संशोधन है उसके अनुसार हुआ दोस्तों। किस संविधान संशोधन के तहत महिला सहकारी समिति के उपनियमों का संशोधन हुआ? सत्तानवे संविधान संशोधन के अनुसार। ठीक है दोस्तों, आगे देखो प्रश्न नंबर 16, किस धारा के तहत अगर कोई सदस्य दोषी है तो उसे मतदान देने का अधिकार नहीं है? तो धारा निन्यानवे के अनुसार। किस धारा के अनुसार? धारा निन्यानवे के अनुसार अगर कोई भी सदस्य दोषी है तो उसे मतदान देने का अधिकार नहीं है दोस्तों। ठीक है, किस धारा के अनुसार? धारा निन्यानवे के अनुसार। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, समापक की शक्तियां किस धारा में होती है? समापक की शक्तियां किस धारा में होती है? तो धारा चौसठ के अनुसार होती है दोस्तों। समापक की शक्तियां किस धारा में होती है? धारा चौसठ में। किस धारा में होती है दोस्तों? धारा चौसठ में। सहकारिता की सूची का विषय है दोस्तों। सहकारिता की सूची का विषय है राज्य का। सहकारिता की सूची का विषय है दोस्तों राज्य का। सहकारिता की सूची का विषय है राज्य का। ठीक है दोस्तों, अठारह क्वेश्चन हो गए हमारे। आगे देखते हैं उन्नीस नंबर प्रश्न, डेयरी सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता है। डेयरी सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता है। तो न्यूनतम योग्यता क्या है दोस्तों? पांचवी पास। पांचवी पास होना आवश्यक है। डेयरी सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता क्या है? पांचवी पास। ठीक है दोस्तों, आगे देखो बीस नंबर प्रश्न, सहकारी समिति का सदस्य कितना अंश पूंजी ले सकता है? सहकारी समिति का सदस्य कितना अंश पूंजी ले सकता है? तो एक बटा पांच, एक बटा पांच अंश पूंजी ले सकता है दोस्तों। सहकारी समिति का सदस्य कितना अंश ले सकता है? एक बटा पांच। ठीक है दोस्तों, हमने बीस क्वेश्चन देख लिए, तो हम वापस एक बार रिपीट करते हैं प्रश्न नंबर ग्यारह से।
सहकारी सोसाइटी का शीर्ष मुख्यालय कहाँ स्थित है? सहकारी सोसाइटी का शीर्ष मुख्यालय दोस्तों कहाँ स्थित है? जयपुर में। कहाँ स्थित है? जयपुर में दोस्तों। फिर क्वेश्चन नंबर बारह, राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य कितने मत दे सकता है? राज्य सरकार द्वारा नामित सदस्य कितने मत दे सकता है? तो एक मत दे सकता है दोस्तों, ठीक है। महिला सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता है। क्या है महिला सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता? पांचवी पास। पांचवी पास होना आवश्यक है, तभी वह महिला सोसाइटी के सदस्य बनने की योग्यता रखता है। ठीक है दोस्तों, आगे देखो प्रश्न नंबर चौदह, सोसाइटी का लेखाओं का वार्षिक वितरण कितने दिन भीतर रजिस्ट्रार को देना होगा? सोसाइटी का लेखाओं का वार्षिक वितरण कितने दिन के भीतर रजिस्ट्रार को देना होगा? तो 45 दिन के भीतर ही वो जो सोसाइटी को है वार्षिक वितरण करने के लिए जो लेखा है वो रजिस्ट्रार को देना होगा दोस्तों। कितने दिनों के भीतर? 45 दिनों के भीतर। किस संविधान संशोधन के तहत महिला सहकारी समिति के उपनियमों में संशोधन हुआ? तो सत्तानवे संविधान संशोधन के अनुसार महिला सहकारी समिति के उपनियमों में संशोधन हुआ दोस्तों। याद रखना हमें सत्तानवेवा संविधान संशोधन। कौन सा है? सत्तानवेवा संविधान संशोधन। किस धारा के तहत अगर कोई सदस्य दोषी है तो उसे मतदान देने का अधिकार नहीं है दोस्तों? धारा निन्यानवे के अनुसार। किस धारा के अनुसार? धारा निन्यानवे के अनुसार। किस धारा के तहत अगर कोई सदस्य दोषी है तो उसे मतदान देने का अधिकार नहीं है? धारा निन्यानवे के अनुसार। ठीक है दोस्तों, प्रश्न नंबर सत्रह देखिए, समापक की शक्तियां किस धारा में होती है? धारा चौसठ में। समापक की शक्तियां किस धारा में होती है? धारा चौसठ में होती है। ठीक है दोस्तों, आगे देखो प्रश्न नंबर अठारह, सहकारिता किस सूची का विषय है? राज्य का। सहकारिता किस सूची का विषय है दोस्तों? राज्य का। सहकारिता किस सूची का विषय है? राज्य का। आगे देखो प्रश्न नंबर उन्नीस, डेयरी सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता है। डेयरी सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता क्या है दोस्तों? पांचवी पास होना। ठीक है, डेयरी सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए न्यूनतम योग्यता होनी चाहिए पांचवी पास होना। आगे देखो प्रश्न नंबर बीस, सहकारी समिति का सदस्य कितने अंश पूंजी ले सकता है? तो एक बटा पांच अंश पूंजी ले सकता है वो। सहकारी समिति का सदस्य कितने अंश पूंजी ले सकता है? एक बटा पांच अंश। ठीक है, तो दोस्तों आपको बीस क्वेश्चन करवा दिए मैंने। आगे चलते हैं, अब हम लोग इक्कीस नंबर प्रश्न को देखते हैं। किस नियम के तहत रजिस्ट्रार आवेदक प्राप्त होने पर आवेदन की परीक्षा करेगा? किस नियम के तहत रजिस्ट्रार आवेदक प्राप्त होने पर आवेदन की परीक्षा करेगा? तो चार। इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? चार। किस नियम के तहत रजिस्ट्रार आवेदक प्राप्त होने पर आवेदन की परीक्षा करेगा? चार। नियम चार के अनुसार।
बाईस नंबर प्रश्न देखिए दोस्तों, सोसाइटी का रजिस्ट्रीकरण प्रमाण पत्र रजिस्ट्रार द्वारा किस धारा के तहत दिया जाता है? तो धारा छह के तहत दिया जाता है दोस्तों। सोसाइटी का रजिस्ट्रीकरण प्रमाण पत्र रजिस्ट्रार द्वारा किस धारा के तहत दिया जाता है? धारा छह के अनुसार दिया जाता है दोस्तों। ठीक है, तेईस नंबर प्रश्न देखिए, अधिकरण किस धारा के तहत गठित किया जाता है? अधिकरण किस धारा के तहत गठित किया जाता है? तो धारा 105 के तहत अधिकरण गठित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, आगे देखो प्रश्न नंबर 24, सहकारी सोसाइटी के समापन की नियुक्ति किस धारा के तहत की जाती है? सहकारी सोसाइटी के समापन की नियुक्ति किस धारा के तहत की जाती है? धारा तिरसठ के तहत की जाती है दोस्तों। किस धारा के तहत की जाती है? धारा तिरसठ के तहत। सहकारी सोसाइटी के समापन की नियुक्ति किस धारा के तहत की जाती है? धारा तिरसठ के तहत। ठीक है दोस्तों, अब देखो प्रश्न नंबर 25, कोई भी व्यक्ति किसी सोसाइटी के लेखों की लेखा परीक्षा लगातार कितने वर्षों से अधिक तक नहीं कर सकता है? दो वर्ष से अधिक तक नहीं कर सकता है दोस्तों। कोई भी व्यक्ति किसी सोसाइटी के लेखों की लेखा परीक्षा लगातार कितने वर्षों से अधिक तक नहीं कर सकता है? दो वर्षों से अधिक तक नहीं कर सकता है दोस्तों। क्लियर है? आगे चलते हैं प्रश्न नंबर 26, सोसाइटी में विवाद होने पर निपटारा किस धारा के तहत किया जाता है? सोसाइटी में विवाद होने पर निपटारा किस धारा के तहत किया जाता है? धारा 55 के तहत किया जाता है दोस्तों। अगर सोसाइटी में विवाद हो गया है तो उसका निपटारा किस धारा के तहत किया जाता है? धारा 55 के तहत। ठीक है दोस्तों, किस धारा के तहत किया जाता है? धारा 55 के तहत। 26 क्वेश्चन कर लिए दोस्तों, आगे चलते हैं हम 27 नंबर प्रश्न देखते हैं। सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए कितने व्यक्ति का समर्थन होना चाहिए? सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए कितने व्यक्ति का समर्थन होना चाहिए? दो व्यक्ति का। कितने व्यक्ति का होना चाहिए दोस्तों? दो व्यक्ति का। सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए कितने व्यक्ति का समर्थन होना चाहिए? दो व्यक्ति का। ठीक है दोस्तों, आगे चलते हैं। निर्वाचन अधिकारी द्वारा निर्वाचक नाम वाली सदस्य को कितने रुपए पृष्ठ में उपलब्ध करवाती है? देखो क्वेश्चन क्या है, निर्वाचन अधिकारी द्वारा निर्वाचक नाम वाली सदस्य को, निर्वाचक नाम वाली सदस्य को कितने रुपए पृष्ठ में उपलब्ध करवाती है? तो पांच रुपए। क्या आएगा इसका आंसर दोस्तों? पांच रुपए। क्या आएगा? पांच रुपए। ठीक है दोस्तों, आगे देखो उनतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति की, समिति की स्थापना कब की गई? राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कब की गई? 1905 में। कब की गई दोस्तों?
1905 में। राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कब की गई दोस्तों? 1905 में। ये क्वेश्चन देखने को मिल सकता है दोस्तों। राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कब हुई? तो 1905 में हुई। ठीक है दोस्तों, आगे देखो तीस नंबर प्रश्न, सहकारी ध्वज में रंगों की संख्या कितनी होती है? सहकारी जो ध्वज होता है उसमें रंगों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? सात। कितनी होती है? सात। सहकारी ध्वज में रंगों की संख्या कितनी होती है दोस्तों? सात। हमने तीस क्वेश्चन कर लिए दोस्तों, फिर हम वापस से रिवाइज कर लेते हैं इक्कीस से, फिर हम आगे बढ़ेंगे ताकि हमें याद होते रहे साथ ही साथ। किस नियम के तहत रजिस्ट्रार आवेदक प्राप्त होने पर आवेदन की परीक्षा करेगा? तो नियम चार के तहत होगा दोस्तों। ठीक है, किस नियम के तहत रजिस्ट्रार आवेदक प्राप्त होने पर आवेदन की परीक्षा करेगा? नियम चार के तहत। सोसाइटी का रजिस्ट्रीकरण प्रमाण पत्र रजिस्ट्रार द्वारा किस धारा के तहत दिया जाता है? सोसाइटी का रजिस्ट्रीकरण प्रमाण पत्र रजिस्ट्रार द्वारा किस धारा के तहत दिया जाता है? तो धारा छह के तहत दिया जाता है दोस्तों। कौन सी है धारा? छह। कौन सी है दोस्तों? धारा छह के तहत दिया जाता है। आगे देखो तेईस नंबर प्रश्न, अधिकरण किस धारा के तहत गठित किया जाता है? अधिकरण किस धारा के तहत गठित किया जाता है? तो धारा 105 के तहत अधिकरण गठित किया जाता है। ठीक है दोस्तों, क्लियर हो रहा है, याद हो रहा होगा उम्मीद है आपको मेरे साथ साथ। आगे देखो प्रश्न नंबर 24, सहकारी सोसाइटी के समापन की नियुक्ति किस धारा के तहत की जाती है? सहकारी सोसाइटी के समापन की नियुक्ति किस धारा के तहत की जाती है? तो धारा तिरसठ के तहत की जाती है। किस धारा के तहत की जाती है दोस्तों? धारा तिरसठ के तहत की जाती है। सहकारी सोसाइटी के समापन की नियुक्ति किस धारा के तहत की जाती है? धारा तिरसठ के तहत की जाती है दोस्तों। आगे देखो, कोई भी व्यक्ति किसी सोसाइटी के लेखों की लेखा परीक्षा लगातार कितने वर्षों से अधिक तक नहीं कर सकता है? कोई भी व्यक्ति किसी सोसाइटी के लेखों की लेखा परीक्षा लगातार कितने वर्षों से अधिक तक नहीं कर सकता है? तो दो वर्षों से अधिक तक वह नहीं कर सकता है दोस्तों। इसका आंसर क्या होगा? दो वर्ष। आगे देखो प्रश्न नंबर 26, सोसाइटी में विवाद होने पर निपटारा किस धारा के तहत किया जाता है? धारा 55 के तहत किया जाता है। अगर सोसाइटी में विवाद हो गया है तो उसका निपटारा किस धारा के तहत किया जाता है? धारा 55 के तहत किया जाता है दोस्तों। आगे देखो 27 नंबर प्रश्न, सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए कितने व्यक्ति का समर्थन होना चाहिए? तो दो व्यक्ति का समर्थन होना आवश्यक है दोस्तों। सोसाइटी के सदस्य बनने के लिए व्यक्ति का समर्थन होना चाहिए दो व्यक्ति का। कितने व्यक्ति का होना चाहिए? दो व्यक्ति का। आगे देखो निर्वाचन अधिकारी द्वारा निर्वाचक नाम वाले सदस्य को कितने रुपए पृष्ठ में उपलब्ध करवाती है? पांच रुपए। कितने रुपए करवाती है दोस्तों? पांच रुपए। निर्वाचन अधिकारी द्वारा निर्वाचक नाम वाले सदस्य को कितने रुपए पृष्ठ में उपलब्ध करवाती है? पांच रुपए। आगे देखो उनतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कब की गई? राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कब की गई? 1905 में। कब की गई दोस्तों? 1905 में। राजस्थान में प्रथम सहकारी समिति की स्थापना कब की गई? 1905 में। तीस नंबर प्रश्न देखो, सहकारी ध्वज में रंगों की संख्या कितनी होती है? तो सात होती है दोस्तों। सहकारी ध्वज में रंगों की संख्या कितनी होती है? सात। दोस्तों हमने तीस क्वेश्चन इसी तरह हल करते चले हैं और उम्मीद है आपको मेरे साथ साथ याद भी हो रहा होगा दोस्तों। आगे देखते हैं थर्टी वन नंबर प्रश्न, इकतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में प्रथम सहकारी बैंक की स्थापना कहाँ की गई? तो भरतपुर में की गई। कहाँ की गई दोस्तों? भरतपुर में। राजस्थान में प्रथम सहकारी बैंक की स्थापना कहाँ की गई? भरतपुर में। कहाँ की गई दोस्तों? भरतपुर में। राजस्थान में जो पहला सहकारी बैंक की स्थापना कहाँ हुई थी? भरतपुर में। आगे देखो बत्तीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में सहकारी समितियों की संख्या कितनी है? राजस्थान में सहकारी समितियों की संख्या कितनी है? तैतीस हजार आठ सौ उनसठ। कितने हैं दोस्तों? तैतीस हजार आठ सौ उनसठ। राजस्थान में सहकारी समितियों की संख्या कितनी है? तैतीस हजार आठ सौ उनसठ है दोस्तों। तैतीस नंबर प्रश्न देखिए, राजस्थान में सहकारी समितियों की सदस्य संख्या कितनी है? राजस्थान में सहकारी समितियों की सदस्य संख्या कितनी है? एक सौ चौबीस पॉइंट इकतीस लाख। कितने हैं दोस्तों? एक सौ चौबीस पॉइंट इकतीस लाख। राजस्थान में सहकारी समितियों की सदस्य संख्या कितनी है? एक सौ चौबीस पॉइंट इकतीस इकतीस लाख। ठीक है दोस्तों, कितने हैं? एक सौ चौबीस पॉइंट इकतीस लाख। आगे देखो चौंतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में सहकारी समितियों की शेयर पूंजी कितनी है? राजस्थान में सहकारी समितियों की शेयर पूंजी कितनी है? तो तेरह हजार करोड़। कितनी है दोस्तों? तेरह हजार करोड़। राजस्थान में सहकारी समितियों की शेयर पूंजी कितनी है? तेरह हजार करोड़। कितनी है दोस्तों? तेरह हजार करोड़। आगे देखो पैंतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में वर्तमान में कितने अर्बन cooperative बैंक पंजीकृत है? राजस्थान में वर्तमान में कितने अर्बन cooperative बैंक पंजीकृत है? उनचालीस। कितने हैं दोस्तों? थर्टी नाइन, उनचालीस। राजस्थान में वर्तमान में कितने अर्बन cooperative बैंक पंजीकृत है? थर्टी नाइन। ठीक है दोस्तों, आगे देखो राजस्थान में अर्बन cooperative बैंक की कितनी शाखाएं हैं? ये भी प्रश्न अच्छा है। वो था राजस्थान में वर्तमान में कितने अर्बन cooperative बैंक पंजीकृत हैं, तो उनचालीस बैंक पंजीकृत हैं। और राजस्थान में अर्बन cooperative बैंक की कितनी शाखाएं हैं, तो शाखाएं हैं दो सौ तैंतीस। कितने हैं दोस्तों? दो सौ तैंतीस। राजस्थान में अर्बन cooperative बैंक की कितनी शाखाएं हैं दोस्तों? दो सौ तैंतीस। आगे देखो सैंतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ राजफेड की स्थापना कब हुई? कौन, किसकी स्थापना? राजफेड की। राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ राजफेड की स्थापना कब हुई? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। कब हुई दोस्तों? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। राजस्थान सहकारी क्रय विक्रय संघ राजफेड की स्थापना कब हुई? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को हुई। ठीक है दोस्तों, क्लियर है? कब हुई? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। आगे देखो अड़तीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में कितनी क्रय विक्रय समितियां रजिस्टर्ड है? राजस्थान में कितनी क्रय विक्रय समितियां रजिस्टर्ड है? दो सौ तीस। कितनी है दोस्तों? दो सौ तीस। राजस्थान में कितने क्रय विक्रय समितियां रजिस्टर्ड है? दो सौ तीस। आगे देखो थर्टी नाइन नंबर प्रश्न, राजस्थान राज्य सहकारी तिलहन उत्पादन संघ लिमिटेड की स्थापना कब हुई? राजस्थान राज्य सहकारी तिलहन, क्या है दोस्तों? राजस्थान राज्य सहकारी तिलहन उत्पादन संघ लिमिटेड की स्थापना, तिलहन उत्पादन संघ की संघ लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तीन जुलाई उन्नीस सौ नब्बे को। कब की गई? तीन जुलाई उन्नीस सौ नब्बे को। कब की गई दोस्तों? तीन जुलाई उन्नीस सौ नब्बे को। फोर्टी नंबर प्रश्न देखो दोस्तों, सहकारी चीनी मिल श्री केसरो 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 पाटन की स्थापना कब हुई दोस्तों? केसरो राय पाटन, केशो राय पाटन दोस्तों, केशो राय पाटन है ये। सहकारी चीनी मिल श्री केशो राय पाटन की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ में। कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ में। सहकारी चीनी मिल श्री केशोराय पाटन की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ में। दोस्तों हमने चालीस क्वेश्चन कर लिया है, तो वापस से हम रिवीजन करते हुए चलते हैं इकतीस से। राजस्थान में प्रथम सहकारी बैंक की स्थापना कब की गई? भरतपुर में। कहाँ की गई दोस्तों? भरतपुर में। राजस्थान में प्रथम सहकारी बैंक की स्थापना कहाँ की गई? भरतपुर में। याद रखिएगा दोस्तों, राजस्थान में प्रथम सहकारी बैंक की स्थापना कहाँ की गई? भरतपुर में की गई। ठीक है, आगे देखो बत्तीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में सहकारी समितियों की संख्या कितनी है?
राजस्थान में सहकारी समितियों की संख्या कितनी है? तैतीस हजार आठ सौ उनसठ है दोस्तों। संख्या कितनी है इसकी? तैतीस हजार आठ सौ उनसठ। फिर आगे देखो तैतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में सहकारी समितियों की सदस्य संख्या कितनी है? राजस्थान में सहकारी समितियों की सदस्य संख्या कितनी है? एक सौ चौबीस पॉइंट इकतीस लाख है दोस्तों। एक सौ चौबीस पॉइंट इकतीस लाख है। ठीक है, राजस्थान में सहकारी समितियों की सदस्य की संख्या कितनी है? एक सौ चौबीस पॉइंट इकतीस लाख। आगे देखो चौंतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में सहकारी समितियों की शेयर पूंजी कितनी है? राजस्थान में सहकारी समितियों की शेयर पूंजी कितनी है दोस्तों? तेरह हजार करोड़। कितनी है? तेरह हजार करोड़। राजस्थान में सहकारी समितियों की शेयर पूंजी कितनी है दोस्तों? तेरह हजार करोड़। आगे देखो पैंतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान में वर्तमान में कितने अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पंजीकृत है? तो उनचालीस कोऑपरेटिव बैंक पंजीकृत है दोस्तों। राजस्थान में वर्तमान में कितने अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पंजीकृत है? उनचालीस अर्बन कोऑपरेटिव बैंक पंजीकृत है। थर्टी सिक्स नंबर प्रश्न देखिए, राजस्थान में अर्बन कोऑपरेटिव बैंक की कितनी शाखाएं हैं? तो शाखाएं कितनी हैं? दो सौ तैंतीस। बैंक पंजीकृत तो है थर्टी नाइन और शाखाएं कितनी है कोऑपरेटिव बैंक की? दो सौ तैंतीस। ठीक है दोस्तों, आगे देखो सैंतीस नंबर प्रश्न, राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ राजफेड की स्थापना कब हुई? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को। राजस्थान राज्य सहकारी क्रय विक्रय संघ राजफेड की स्थापना कब हुई? छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ सत्तावन को हुई दोस्तों। क्लियर हुए? आगे चलते हैं। अड़तीस नंबर प्रश्न देखिए, राजस्थान में कितने क्रय विक्रय समितियां रजिस्टर्ड है दोस्तों? राजस्थान में कितने क्रय विक्रय समितियां रजिस्टर्ड है? तो दो सौ तीस समितियां रजिस्टर्ड है। ठीक है दोस्तों, कितने हैं? दो सौ तीस। राजस्थान में क्रय विक्रय की समितियां कि, रजिस्टर्ड कितनी है? दो सौ तीस। आगे देखो उनचालीस नंबर प्रश्न थर्टी नाइन, राजस्थान राज्य सहकारी तिलहन उत्पादन संघ लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना तीन जुलाई उन्नीस सौ नब्बे को हुई दोस्तों। कब हुई? तीन जुलाई उन्नीस सौ नब्बे को। राजस्थान राज्य सहकारी तिलहन उत्पादन संघ लिमिटेड की स्थापना कब हुई? तीन जुलाई उन्नीस सौ नब्बे को हुई दोस्तों। फोर्टी नंबर प्रश्न देखो, सहकारी चीनी मिल श्री केशोराय पाटन की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ को हुई। कब हुई दोस्तों? उन्नीस सौ पैंसठ को। सहकारी चीनी मिल श्री केशोराय पाटन की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ पैंसठ में हुई। आगे चलते हैं दोस्तों, इकतालीस नंबर प्रश्न देखते हैं।
राजस्थान में वर्तमान में जिला स्तर पर कितने उपभोक्ता थोक भंडार कार्यरत है? राजस्थान में वर्तमान में जिला स्तर पर कितने उपभोक्ता थोक भंडार कार्यरत है? तो चौंतीस। कितने हैं दोस्तों? चौंतीस। राजस्थान में वर्तमान में जिला स्तर पर कितने उपभोक्ता थोक भंडार कार्यरत है? चौंतीस। आगे देखो forty two number, sorry forty two number question देखिए दोस्तों, राजस्थान सहकारी आवास संघ की स्थापना कब हुई? 1970। कब हुई दोस्तों? 1970। राजस्थान सहकारी आवास संघ की स्थापना कब हुई? 1970 को हुई। राजस्थान सहकारी आवास आवास संघ की स्थापना कब की गई? 1970 में। तिरालीस नंबर प्रश्न देखिए, प्राथमिक सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? प्राथमिक सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पांच हजार। कितनी है दोस्तों? पांच हजार। प्राथमिक सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पांच हजार। चौवालीस नंबर प्रश्न देखिए, साधारण सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? साधारण जो सोसाइटी है उसकी शेयर पूंजी कितनी है दोस्तों? पचास हजार रुपए। कितनी है? पचास हजार। साधारण सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पचास हजार। ठीक है, आगे देखो पैंतालीस नंबर प्रश्न, औद्योगिक उत्पाद सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? तो पच्चीस हजार। औद्योगिक उत्पाद सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पच्चीस हजार। औद्योगिक उत्पाद सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है दोस्तों? पच्चीस हजार। आगे देखो छियालीस नंबर प्रश्न, सेवा सहकारी सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? सेवा सहकारी सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? एक लाख। कितनी है दोस्तों? एक लाख। सेवा सहकारी सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? एक लाख। ठीक है, सैतालीस नंबर प्रश्न देखिए, ऋण संपदा सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? ऋण संपदा सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पचास हजार। कितनी है दोस्तों? पचास हजार। ऋण संपदा सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पचास हजार। अड़तालीस नंबर प्रश्न देखिए, महिला सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? महिला सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है दोस्तों? पांच लाख। कितनी है? पांच लाख। महिला सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? पांच लाख। आगे देखिए, महिला बहुउद्देशीय केंद्रीय सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? महिला बहुउद्देशीय केंद्रीय सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? एक लाख। कितनी है दोस्तों? एक लाख। महिला बहुउद्देशीय केंद्रीय सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? एक लाख। फिफ्टी नंबर प्रश्न देखिए, कृषि उत्पाद सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? पंद्रह हजार। कितनी है दोस्तों? पंद्रह हजार। कृषि उत्पाद सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? पंद्रह हजार। रिवीजन कर लेते हैं दोस्तों हम फोर्टी वन से।
राजस्थान में वर्तमान में जिला स्तर पर कितने उपभोक्ता थोक भंडार कार्यरत है? तो कितने हैं दोस्तों? थर्टी फोर या चौंतीस बोल सकते हैं हम लोग। राजस्थान में वर्तमान में जिला स्तर पर कितने उपभोक्ता थोक भंडार कार्यरत है? चौंतीस। ठीक है, आगे देखिए, राजस्थान सहकारी आवास संघ की स्थापना कब हुई? 1970 में हुई। राजस्थान सहकारी आवास संघ की स्थापना कब हुई दोस्तों? 1970 में हुई। ठीक है, आगे चलते हैं। प्राथमिक सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? प्राथमिक सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पांच हजार। कितनी है दोस्तों? पांच हजार। साधारण सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? तो पचास हजार। साधारण सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है दोस्तों? पचास हजार। प्राथमिक सोसाइटी की शेयर पूंजी है पांच हजार और साधारण सोसाइटी की शेयर पूंजी है दोस्तों पचास हजार। ठीक है, आगे देखो, औद्योगिक उत्पाद सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? औद्योगिक उत्पाद सोसाइटी की शेयर पूंजी दोस्तों पच्चीस हजार है। कितनी है? पच्चीस हजार। औद्योगिक उत्पाद सोसाइटी की शेयर पूंजी पच्चीस हजार है दोस्तों। आगे चलते हैं, सेवा सहकारी सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? एक लाख। सेवा सहकारी सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है दोस्तों? एक लाख। 47 नंबर प्रश्न देखिए, ऋण संपदा सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है? पचास हजार। ऋण संपदा सोसाइटी की शेयर पूंजी कितनी है दोस्तों? पचास हजार। ठीक है, आगे देखो, महिला सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? पांच लाख। महिला सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? पांच लाख है दोस्तों। महिला सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है दोस्तों? पांच लाख। 49 नंबर प्रश्न देखिए, महिला बहुउद्देशीय केंद्रीय सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? एक लाख। महिला बहुउद्देशीय केंद्रीय सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है दोस्तों? एक लाख। और कृषि उत्पाद सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है? पंद्रह हजार। कृषि उत्पाद सोसाइटी की जमा पूंजी कितनी है दोस्तों? पंद्रह हजार। तो दोस्तों मैंने आपको फिफ्टी क्वेश्चन करवा दिए हैं और फिफ्टी क्वेश्चन को अब मैंने आपको रिवाइज भी करवा दिया है। तो उम्मीद है आपको मेरे साथ साथ वीडियो देखते देखते याद हो गया होगा, और अगर नहीं भी हुआ है दोस्तों तो आप दो बार वीडियो को अच्छे से देख लीजिए तो आपको ये फिफ्टी क्वेश्चन अच्छे से याद हो जाएंगे। और मैंने कल भी आपको फिफ्टी क्वेश्चन करवा दिए थे दोस्तों, हंड्रेड क्वेश्चन आपके हो गए हैं। तो उम्मीद है मेरे को आपको इन क्वेश्चनों से कल एग्जाम में देखने को जरूर मिलेगा और आपका एग्जाम अच्छा रहेगा दोस्तों। मेरी तरफ से आप सभी को शुभकामनाएं आपके एग्जाम के लिए। बेस्ट ऑफ लक दोस्तों, आप अच्छे से एग्जाम दें और आपका एग्ज़ाम अच्छे अच्छा आए, अच्छा हो। ठीक है दोस्तों, और अगर वीडियो पसंद आया, हम लोग इतना मेहनत करते हैं दोस्तों, तो आपको अगर हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और कोई भी कुछ प्रॉब्लम होती है तो कमेंट कीजिए और हमारे Edu Hub Online Classes को दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और अपने ये वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर कीजिए तो ताकि उन्हें भी इस वीडियो के माध्यम से अपने परीक्षा में लाभ हो सके दोस्तों, अपना परीक्षा अच्छे से वो भी दे सके, प्रिपरेशन अच्छे से कर सके। ठीक है दोस्तों, फिर आगे और भी मैं इससे संबंधित जो भी क्वेश्चन बचे हुए हैं मैं करवाऊंगी आपको, तो आप अपनी तैयारी अच्छे से जारी रखें, अच्छे से पढ़ें, मन लगा कर इन क्वेश्चनों को दो बार तीन बार वीडियो को देखिए दोस्तों, तो आपको ज़रूर ये हंड्रेड क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे और इन्हीं क्वेश्चनों से आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे। Thank you, bye bye दोस्तों।